लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए Tv1 India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल पर, एक्ट पर कुछ लोग देश के जनता को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। ये विषय एकदम सीधा है। विषय है कि भारत के पाकिस्तान और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से जो हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी, बुद्ध जिनको धार्मिक प्रताड़ना होती है उसके कारण वो आते हैं देश में। और जगह-जगह हम देख रहे हैं कि सारे, अ, जो ऐसे आए हैं लोग रेफ्यूजीज, तो उनको हमने देखा है कि किस तरह से उनको प्रताड़ित किया। वो अपनी कहानी वाकया बता रहे और 20-20 साल से रह रहे, लेकिन उनको नागरिकता का अधिकार नहीं मिल रहा है। उनको नागरिकता देने का एक विषय है मुख्य, और घुसपैठियों के विरोध में है ये बिल, क्योंकि कोई भी देश दुनिया का अवैध घुसपैठ को परमिशन नहीं देता, हम भी नहीं दे रहे। और इतना ही मुद्दा है, इसमें दूसरा कोई मुद्दा नहीं। लेकिन इस पर जानबूझ के, और ऐसा ही कानून अटल जी के समय हुआ था 2003 में कि पाकिस्तान से आने वाले मुस्लिम, अ, पाकिस्तान से आने वाले हिंदू, अ, शरणार्थियों को भारत की नागरिकता मिले। और मनमोहन सिंह यूपीए, उनके साथियों ने भी ये 2004 में एक्ट को चालू रखा और 2005 में भी एक्सटेंशन दिया। तो ये तो पहले से था, अभी जो कानून बनाया है वो तो ज़्यादा व्यापक है, ज़्यादा लोगों को समाहित करता है। तो ये ऐसा नहीं है कि पहली दफ़ा कुछ बना है, पहली दफ़ा कुछ एक्सक्लूजन है वगैरह, ये विषय है ही नहीं। ये एक्सक्लूजन का विषय नहीं है, ये इंक्लूजन का विषय है। और इसलिए हम लोगों से अपील करते हैं कि गुमराह न हो, कोई हिंसा ना करे, देश की एकता मजबूत है और देश एक गति से आगे जाएगा। मुझे सिर्फ ताज्जुब होता है, प-, बंगाल की मुख्यमंत्री MamtaBanerjee वो रेफरेंडम की बात कर रही है। देश के 130 करोड़ जनता का ये अपमान है। 130 करोड़ जनता ने बहुमत से जो सरकार चुनी है और सरकार के साथ अन्य दल भी खड़े रहे और सबने मिलकर संसद में पास किया। अब संसद से बड़ा फोरम कौन सा होता है लोकतंत्र में? उसके निर्णय को चैलेंज करके उसको न मानते हुए दुनिया के बॉडी से एक रेफरेंडम हो, ऐसी सुझाव बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। हम उसकी भर्त्सना करते हैं और उनको माफी मांगनी चाहिए।